आदर्श शिक्षा समिति की यूट्यूब क्लास में आप सभी का स्वागत है। पिछले वीडियो में हमने प्रबंध के सिद्धांतों के बारे में पढ़ा था कि प्रबंध के सिद्धांत क्या है, किस प्रकार से इसका उपयोग होता है। आज हमारा जो टॉपिक है वो प्रबंध के सिद्धांतों का महत्व। प्रबंध के सिद्धांतों का महत्व उनकी उपयोगिता के कारण है। ये क्या करता है, इस भी किसी भी जैसे लेखांकन के सिद्धांत बने हुए हैं और लेख लेखांकन के सिद्धांतों के अनुसार ही जो है वो उसका अकाउंटिंग होता है, मतलब डेबिट क्रेडिट करने के रूल्स एंड रेगुलेशन होते हैं। उसी प्रकार से मैनेजमेंट के भी जो है अपने प्रिंसिपल है, अपने सिद्धांत है। तो उनका क्या महत्व है आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे। पहला पॉइंट है, वैसे ये सिद्धांत जो है वो मैनेजर को अपने दायित्व एवं उत्तरदायित्व को पूरा करने के लिए उपयोग में ला, ला सकते हैं। ठीक है, तो आइए इन पॉइंटों को पढ़ते हैं। तो पहला पॉइंट जो है कि मैनेजर को वास्तविकता का उपयोगी सूक्ष्म ज्ञान प्रदान करना। प्रबंध के सिद्धांत प्रबंधकों को वास्तविक बुनियादी स्थिति में उपयोगी पैठ कराते हैं। इन सिद्धांतों को अपनाने से उनके प्रबंधकीय स्थिति एवं परिस्थितियों के संबंध में ज्ञान, योग्यता एवं समझ में वृद्धि होती है। इससे प्रबंधक अपनी पिछली भूलों से कुछ सीखेगा तथा बार बार उत्पन्न होने वाली समस्याओं को तेजी से हल कर सक हल कर समय की बचत करेगा। क्या करता है, उदाहरण के लिए एक बात होती है कि एक मैनेजर जो होता है वो दिन प्रतिदिन के निर्णय जो है वो अपने अधीनस्थों के लिए छोड़ दे। अधीनस्थ कर्मचारी का मतलब होता है नीचे के जो कर्मचारी होता है उनके लिए छोड़ छोड़ देता है वो। तो अधीनस्थों के लिए छोड़ देता है तो स्वयं क्या करेगा कि कुछ जो विशिष्ट कार्य जो है उसको करेगा जिसके लिए उसकी अपनी विशेषज्ञता की आवश्यकता होती है। इससे क्या होगा, समय की जो है वो बचत होगी। प्लस ये चीज़ है कि जो उसने कोई गलती की है अपने सिद्धांतों को अपनाने में, परिस्थितियों के संबंध में उसने जो गलतियाँ की तो वो गलतियों को सुधार करने के लिए भी सिद्धांत का जो है बड़ा महत्व है। इन सिद्धांतों के द्वारा ही जो है वो जो है उसकी समस्याओं को जो है वो तेज़ी से हम हल कर सकते हैं। संसाधनों का अधिकतम उपयोग व प्रभावी प्रशासन। कंपनी को उपलब्ध मानवीय तथा भौतिक दोनों संसाधन सीमित होते हैं। मानवीय यानी मानव के रूप में, भौतिक यानी कोई भी वस्तु के रूप में हो सकता है। दोनों संसाधन जो है वो सीमित होते हैं, इनका अधिकतम उपयोग करना होता है क्योंकि हमारे पास संसाधन जो है वो सीमित है, इनका अधिकतम उपयोग करना बहुत ही जरूरी है। अधिकतम उपयोग से अभिप्राय ये है कि संसाधनों को इस प्रकार से उपयोग किया जाए कि उनसे कम से कम लागत पर अधिकतम लाभ प्राप्त किया जाए, यानी लागत जितनी कम आएगी उतना ही उसका प्रॉफिट लेवल जो है वो बढ़ता जाएगा। तो लागत कम आए इसलिए संसाधनों का अधिक से अधिक उपयोग करना चाहिए। सिद्धांतों की सहायता से प्रबंधक अपने निर्णयों एवं कार्यों से कारण और परिणामों के संबंध का पूर्वानुमान लगाते हैं और इससे गलतियों से शिक्षा ग्रहण करने की नीति में होने वाली क्षति से बचा जा सकता है। प्रभावी प्रशासन के लिए प्रबंधकीय व्यवहार का व्यक्तिगत आवश्यक है, व्यक्तिकरण आवश्यक है, जिससे कि प्रबंधकीय अधिकारों का अधिकारों का सुविधा अनुसार उपयोग किया जा सके। प्रबंध के सिद्धांत प्रबंध में स्वेच्छा की सीमा निर्धारित करते हैं। उदाहरण के लिए विभिन्न विभागों के लिए वार्षिक बजट जो है के निर्धारण में प्रबंधकों द्वारा निर्णय उनकी व्यक्तिगत पसंद पर निर्भर करने के स्थान पर संगठन के उद्देश्यों के प्रति योगदान के सिद्धांत पर आधारित, यानी जो वार्षिक बजट हम संगठन का जो निर्धारित कर रहे हैं मैनेजर के द्वारा, वो व्यक्तिगत पसंद नहीं होनी चाहिए, बल्कि जो है वो उद्देश्यों को ध्यान में रखते हुए होनी चाहिए। वैज्ञानिक निर्णय, अगला पॉइंट है निर्णय आधारित उद्देश्यों के रूप में विचारणीय एवं नियोजित तथ्यों पर आधारित होने चाहिए। जो भी हम फैसले लिए जाते हैं एक मैनेजमेंट के रूप में जो फैसले लिए जाते हैं वो निर्णय जो है वो विचारणीय होने चाहिए और उद्देश्यों के अनुरूप जो है वो होने चाहिए, मूल्यांकन के योग्य होने चाहिए। अगर उसका मूल्यांकन अगर करना है अगर फ्यूचर में तो उसका मूल्यांकन भी हो सके, ऐसे निर्णय लेने चाहिए। प्रबंध के सिद्धांत विचारपूर्ण निर्णय लेने में सहायक होना चाहिए। हाँ, तर्क पर जोर देते हैं, न कि आंख बंद कर विश्वास करने पर। प्रबंध के जिन निर्णयों को सिद्धांतों के आधार पर लिया जाता है वो व्यक्तिगत द्वेष भावना और पक्षपात से मुक्त होता है। बिल्कुल सही बताया, जिन सिद्धांतों का जो फैसला जो लिया जाता है मैनेजमेंट के अंदर जो निर्णय लिया जाता है वो अगर मैनेजमेंट के सिद्धांतों को अगर ध्यान में रख कर लिए जाते हैं तो उसमें व्यक्तिगत द्वेष भावना और पक्षपात जो है वो नहीं होता है, यानी ये इनसे मुक्त रहते हैं और परिस्थिति के अनुसार होना चाहिए और मूल्यांकन आ जाते हैं, यानी कि भविष्य में इसका मूल्यांकन भी अगर हम करें तो इन उद्देश्यों का मूल्यांकन होना चाहिए, उसी अनुरूप जो है वो निर्णय लेने चाहिए। इसीलिए इसको बोला गया है वैज्ञानिक निर्णय। बदलती पर्यावरण की आवश्यकताओं को पूरा करना, सिद्धांत जो है वो बदलती परिस्थितियों के अनुसार होना चाहिए, प्रकृति के अनुसार होना चाहिए, यानी कि जैसा परिवर्तन होता रहता है तो सिद्धांतों में भी परिवर्तन कर सके ऐसा होना चाहिए। एकदम साइंस के सिद्धांतों की तरह नहीं होना चाहिए कि उसमें परिवर्तन ना कर सके। प्रबंध के सिद्धांत हमने पहले ही पढ़ा है कि प्रबंध के सिद्धांत जो है वो परिस्थितिजन्य है, जैसी परिस्थिति होगी, जैसी देश की संस्कृति होगी, उसी के अनुसार जो है वो मैनेजमेंट के जो है वो सिद्धांत रहेंगे। देखते पढ़ते हैं इसमें क्या लिखा हुआ है। सिद्धांत यद्यपि सामान्य दिशा निर्देश प्रकृति के होते हैं तथा इसमें परिवर्तन होता रहता है, जिससे यह प्रबंधकों की पर्यावरण पर बदलती आवश्यकताओं को पूरा करने में सहायक होते हैं। आप पढ़ चुके हैं कि प्रबंध के सिद्धांत लोचपूर्ण होते हैं, बिल्कुल सही है, जो गतिशील व्यावसायिक पर्यावरण के अनुरूप डाले जा सकते हैं, जैसा जिस प्रकार से वातावरण रहेगा, एटमोस्फियर रहेगा, उसी के अनुसार मैनेजमेंट के सिद्धांत रहेंगे, यानी हम उसके अंदर चेंजेस कर सकते हैं। उदाहरण के लिए प्रबंध के सिद्धांत श्रम विभाजन एवं विशिष्टीकरण को बढ़ावा देते हैं। आधुनिक समय में ये सिद्धांत सभी प्रकार के व्यवसाय पर लागू होते हैं। कंपनी अपने मूल कार्य में विशिष्टता प्राप्त कर रही है तथा अन्य व्यवसायिक कार्य को छोड़ रही है। इस संदर्भ में हिंदुस्तान लीवर लिमिटेड के निर्णय का उदाहरण ले सकते हैं, जिसने अपने मूल्य मूल कार्य से अलग, यानी इसका जो कार्य है मेन कार्य, उसको छोड़कर रसायन और बीज के व्यवसाय को छोड़ दिया। कुछ कंपनियां गैर मूल कार्य जैसे शेयर हस्तांतरण, प्रबंध और विज्ञापन को बाहर की एजेंसी से करवा रही है, यानी अपना काम जो है वो किसी और कंपनियों से करवा रही है। यहाँ तक आजकल अनुसंधान जो होता है, रिसर्च जो होता है, डेवलपमेंट जो होता है, मार्केटिंग जो होता है, इन्वेस्टर, ये भी जो है वो बाहर की अन्य इकाइयों से जो है वो करवाया जा रहा है। अपने व्यवसायिक प्रक्रिया का बाह्य स्रोतीकरण व ज्ञान प्रक्रिया जो है वो बढ़ता ही जा रहा है और हम सुनते भी है कहने का मतलब। आपने देखा होगा एक, एक एडवर्टाइजमेंट जो है हम करने जाते हैं किसी भी टीवी पे या स्लाइड्स पे, तो उसका खर्चा जो है वो बहुत ज़्यादा आता है कहने का मतलब। तो एक कंपनी का आपने नाम सुना होगा, अमागी करके, अमागी कंपनी करके जो बड़ा सोचो टीवी सोचो ऐसा कुछ जो आता है, वो अमागी कंपनी क्या करती है, दूसरी कंपनियों के एडवर्टाइजमेंट अपने साइट से करती है, तो जिसका बजट भी जो है लगभग लोअर आता है। तो ये कंपनी जो है वो बाहर के लोगों के कंपनियों का एडवर्टाइजमेंट करती है। अमागी कंपनी का काम यही है कि बाहर के लोगों की कंपनियों का एडवर्टाइजमेंट करना। फिर सामाजिक उत्तरदायित्व को पूरा करना भी, एक उद्यमी जो है वो समाज में रहकर जो है वो बिजनेस करता है, तो उसको समाज के प्रति जो उसके उत्तरदायित्व होते हैं उनको भी पूरा करना पड़ेगा, क्योंकि वो समाज के बीच रहकर जो है वो पैसा कमाता है। जनसाधारण में बढ़ती हुई जागरूकता व्यवसाय में विशेषतः सीमित दायित्व कंपनियों को अपने सामाजिक उत्तरदायित्व को निभाने के लिए बाध्यकारी रही है। प्रबंध के सिद्धांत जो है वो इनको पूरा करने में जो है इस किस किस प्रकार से मांगों के परिणाम स्वरूप विकसित हुआ है। समय के साथ साथ सिद्धांतों की व्याख्या से इनके नए एवं समकालीन अर्थ निकल रहे, इसलिए यदि आज कोई क्षमता की बात करता है तो वो मजदूरी के संबंध में नहीं होती। ग्राहकों के लिए मूल्यवान पर्यावरण का ध्यान रखना, व्यवसाय के सहयोगियों से व्यवहार पर भी ये सिद्धांत लागू होता है, यानी ऑल ओवर सब पे ये ध्यान रखता है। ये सिद्धांत जो है वो सभी पक्षों पर ध्यान रखता है। जब इस सिद्धांत को लागू किया जाता है तो हम पाते हैं कि सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों ने पूरे शहरों का विकास किया। जैसे भेल भेल बी एच ई एल ने हरिद्वार में उत्तराखंड में जो रा, रानीपुर का विकास किया है। श्री महिला गृह उद्योग लिज्जत पापड़ का भी उदाहरण जो है वो दिया जा सकता है। आगे हम पढ़ेंगे ये महिला गृह उद्योग क्या है। फिर है प्रबंध प्रशिक्षण, शिक्षा व अनुसंधान। प्रबंध के सिद्धांत प्रबंध विषय के ज्ञान का मूलाधार है। इनका प्रयोग मैनेजमेंट के प्रशिक्षण, शिक्षा व अनुसंधान के आधार के रूप में किया जा सकता है। आप अवश्य जानते होंगे कि मैनेजमेंट संस्थानों में प्रवेश के पूर्व प्रबंध की परीक्षा ली जाती है। बिल्कुल सही बताया होगा आपने। मैनेजमेंट के आजकल जो है वो डिग्रियां जो है हमको लेनी पड़ती है। जैसे आपने सुना होगा M B A, master of business administrator, या बी बी ए बोल सकते हैं, बैचलर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन। ये जो है वो मैनेजमेंट का प्रारंभिक स्तर है। पहले बीबीए होता है और बीबीए के बाद जो है वो एमबीए हम करते हैं। ये एमबीए के अंदर हमको मैनेजमेंट का पाठ्यक्रम जो है वो हमको सिखाया जाता है। बहुत अच्छा स्कोप है एमबीए का। हम जो है वो एमबीए के द्वारा भी जो है एक अच्छा अर्थ जो है वो ग्रोथ कर सकते हैं। कहने का मतलब हम इसके अंदर जा सकते हैं। अगर हमको मैनेजमेंट जो है नहीं आता है तो इन संस्था, इन डिग्रियों के द्वारा, इन संस्थाओं से हम जो है एमबीए की डिग्री प्राप्त करते वक्त जो है हम मैनेजमेंट की शिक्षा जो है वो प्राप्त कर सकते हैं। पहले परंपरागत एक अवधारणा थी कि मैनेजर जो है, प्रबंधक जो है वो जन्म लेते हैं। आजकल ये अवधारणा जो है वो परंपरागत अवधारणा बदल गई है। वैज्ञानिक अवधारणा ये है कि मैनेजमेंट जो है वो मैनेज मैनेजर जो है, प्रबंधक जो है वो शिक्षण प्रशिक्षण के द्वारा एक अच्छा मैनेजर तैयार किया जा सकता है, मैनेजमेंट किया जा सकता है। सिद्धांत, ये सिद्धांत भी प्रबंध में विशिष्टता लाता है। फिर प्रबंध की नई तकनीकों के विकास में सहायक होते हैं। हम देखते हैं कि परिचालन अनुसंधान हुआ, लागत लेखांकन हुआ, सम, समय पर कैनबेन और केजन शब्द का भी उपयोग हम बाद में करेंगे। इस सिद्धांतों में और अधिक अनुसंधान के कारण हुआ है। इन तकनीकों का आगे बॉक्स में हम संक्षिप्त में वर्णन करेंगे। तो कुछ कहानियाँ यहाँ पर आएगी, कुछ घटनाएं जो हम पढ़ेंगे इसके बारे में। तो ये थे मैनेजमेंट के जो है वो इस के सिद्धांतों का महत्व पड़ा।
अब दो लेखक यहाँ पर हुए प्रबंध शास्त्री, एक तो है अपना है टेलर और एक है हेनरी फेयोल। उन दोनों के बारे में भी जो है हम जो है पढ़ेंगे। अभी देखो आपके सामने एक महिला गृह उद्योग लिज्जत पापड़ व्यवसाय एवं सामाजिक उत्तरदायित्व का सम्मिश्रण एक घटना है जो हम आपको सुनाता हूँ, आपको मालूम चल जाएगा, समझाने वाला पॉइंट वैसे इसमें है नहीं, पढ़ के मैं बता देता हूँ आपको। श्री महिला गृह उद्योग लिज्जत पापड़ सामाजिक जिम्मेदारी के साथ व्यापार का संयोजन महिलाओं के संगठन और महिलाओं द्वारा और महिलाओं के लिए है। इसमें सब जो है वो महिला ही जो है वो काम करती है। श्री महिला गृह उद्योग लिज्जत पापड़ की कहानी प्रबंधकों के लिए महत्वपूर्ण बहुत ही प्रेरणादायक है। ये दिखाता है कि संगठन सामाजिक जिम्मेदारी के साथ व्यापार को कैसे जोड़ सकता है, अपने हितधारकों को आत्मनिर्भर बना सकता है। हितधारकों में विभिन्न महिलाएं शामिल है जिनकी संख्या लगभग पैंतालीस हजार से अधिक है। इन्हें लिज्जत पापड़ बनाने का कार्य किया जाता है जो पूरी दुनिया में अपनी गुणवत्ता के लिए प्रसिद्ध है। लिज्जत पापड़ जो है पूरे वर्ल्ड में फेमस है, नाम सुना होगा आप लोगों ने। यह संगठन मात्र अस्सी रुपये के मामूली ऋण के साथ शुरू हुआ था और आज जो उसकी जो संपत्ति जो होती है लगभग साढ़े छः सौ करोड़ रुपए का सफल उद्यम है उसका व्यापार। बल्कि केवल इंडिया के अंदर ही ये व्यापार नहीं करती, बिल्कुल जो है ये जो है एक्सपोर्ट भी करती है माल का। लिज्जत पापड़ का एक्सपोर्ट लगभग साठ करोड़ रुपए से अधिक का इसका एक्सपोर्ट है। इसके निर्यात व्यापारी निर्यातकों के माध्यम से ब्रिटेन, अमेरिका, मध्य पूर्व देशों, Thailand, Singapore, Hong Kong, Holland, Japan और ऑस्ट्रेलिया अन्य देशों में है। उनकी सफलता के मुख्य कारणों का आधार उनके मूल्य, मूल मूल्य है जो सतत रूप से उन्नीस सौ उनसाठ में अपनी स्थापना के बाद लगातार और नियमित रूप से लागू किया जा रहा है। इसने दिखाया कि गांधी जी के मूल्यों को व्यापार के साथ जोड़ना संभव है। श्री महिला गृह उद्योग लिज्जत पापड़ तीन अलग अलग अवधारणाओं का सम्मिश्रण है, बहुत ही अच्छा इंपॉर्टेंट है। व्यापार की अवधारणा, परिवार की अवधारणा और भक्ति की अवधारणा। इन सभी अवधारणाओं को समान रूप से इस संस्था में पालन किया जाता है। इस सम्मिश्रण के परिणाम स्वरूप एक ये संस्था जो है बहुत ही एक विकसित हो गई है। कहने का ये तीनों ध्यान में रखना, व्यापार की अवधारणा, परिवार की अवधारणा और भक्ति की अवधारणा। व्यवसाय की अवधारणा के अलावा संस्था ने अपने सभी सदस्य बहनों के साथ पारस्परिक पारिवारिक स्नेह, संबंध और विश्वास की अवधारणा को विकसित किया। संस्था के सभी मामलों का निपटान अपने भविष्य में के परिवार अवधारणा भक्ति की अवधारणा सॉरी निपटान अपने स्वयं के परिवार की बात किया जाता है। यानी परिवार की समस्याओं का भी यहाँ पर समाधान किया जाता है, परंतु संस्था द्वारा अपनाई गई सबसे महत्वपूर्ण अवधारणा भक्ति की अवधारणा है। सदस्यों, बहनों, कर्मचारियों और शुभचिंतकों के लिए संस्थान कभी भी मात्र आजीविका कमाने की जगह भर नहीं रही है। यह किसी भी किसी की ऊर्जा को अपने फायदे के लिए उपयोग करना नहीं, बल्कि सभी के लिए लाभ के लिए पूजा करने का एक स्थान है। यानी सब मिलकर काम करते हैं इसमें। लिज्जत पापड़ सदस्य बहनों को, बच्चों को छात्रवृत्ति भी प्रदान करता है, जो हर साल दसवीं और बारहवीं की कक्षा उत्तीर्ण करते हैं। इसका उद्देश्य है महिलाओं को, सदस्यों को अपने बच्चों की शिक्षा तो प्रोत्साहित करना। संगठन को विभिन्न सम्मान भी प्राप्त हुए हैं। तो ये बहुत ही एक अच्छा उदाहरण है श्री महिला गृह उद्योग लिज्जत पापड़, आपने नाम सुना होगा। ये कहानी अपने को ध्यान में होनी चाहिए। इसकी जो तीन अवधारणा जो है उसको ध्यान में रखना है, व्यापार की अवधारणा, परिवार की अवधारणा और भक्ति की अवधारणा। तीनों अवधारणाओं को हम ध्यान में रखेंगे। तो लिज्जत पापड़ का ये उदाहरण हमने लिया है, किस प्रकार से वो अस्सी रुपए के मामूली से ऋण से लेकर जो है वो साढ़े छः सौ करोड़ रुपए का टर्न टर्न ओवर करती है और इवन इंडिया में नहीं, एक्सपोर्ट भी कर रही है वो माल। साठ करोड़ रुपए का एक्सपोर्ट उसका है कहने का मतलब आज एक बहुत बड़ा बिजनेस हो गया कहने का। तो शुरुआत छोटे से ही होती है। ये मैनेजमेंट जो है अगर अच्छे से किया जाए ना तो एक छोटी सी शुरुआत के द्वारा आप एक, एक बड़ा पूंजी, एक बड़ा मार्केट जो है आप खड़ा कर सकते हो। ऐसे ये तो एक उदाहरण है, लेकिन आपको मार्केट के अंदर जो है वो विभिन्न प्रकार के उदाहरण जो है आपको देखने को मिलेंगे। आप देख सकते हैं कहने का मतलब कई काफ़ी उदाहरण मिलेंगे मैनेजमेंट के। तो इन मैनेजमेंट के उदाहरणों को देखना है और इनसे अब सीखना है अपने को भी, अपने जीवन के अंदर भी जो है वो मैनेजमेंट हमारे जो है वो आना चाहिए, हमारे खून के अंदर आना चाहिए मैनेजमेंट, तभी जो है मज़ा आएगा पढ़ने का भी और काम करने का भी। केवल पढ़ना नहीं, इन चीज़ चीज़ों को समझना है और आगे आपके भविष्य के लिए भी जो है ये चीज़ें जो है ये आपके एग्जाम्पल है कि आपके लिए कि किस प्रकार से एक छोटा बिजनेस बड़ा बिजनेस बन गया। मैंने आपको दो तीन उदाहरण ऐसे दिए तो इनको आप ध्यान में रखें कहने का मतलब, ठीक है। तो ये मैनेजमेंट के महत्व और उसके कुछ उदाहरण मैंने आपको समझाया है। महिला गृह उद्योग, इनको आप समझे, इनकी भावनाओं पॉइंट्स को याद रखें। मेन देखो आप प्रश्न जैसा आता है कि प्रबंध के सिद्धांतों का महत्व बताइए, तो एक, इसके पॉइंट जो है ना वो पॉइंट जो है आप अच्छे से याद रखो, उसका वर्णन जो है एक, एक दो बार पढ़ लो और अपनी भाषा के अंदर उसको करने की कोशिश करें। इंपॉर्टेंट होगा तो मैं आपको बोर्ड पर पढ़ा दूंगा, ठीक है। धन्यवाद।